यार ये बताओ कि आप लोग jalebi किसके साथ खाते हो? मतलब दही के साथ खाना पसंद करते हो या फिर दूध के साथ, या फिर आपको बस ऐसे ही दे दो, आप ऐसे ही चट कर जाओगे? <laughs> तो कमेंट करके बताओ आपको कैसे खाना पसंद है। अब ये देखो यार कितनी मस्त जलेबियाँ बनी हैं और इसे हमने घर पे बनाया है और आपको बिलीव नहीं होगा यार, सिर्फ 10 से 15 मिनट में ये जलेबियाँ ना ये बन करके तैयार हो जाती हैं। और आज मैंने दो तरीके से बनाया है। कई जगह पर ये ऐसे ब्राउन ब्राउन लाल लाल मिलती हैं और कहीं कहीं पे येलो मिलती हैं और तो और कहीं कहीं पे ऑरेंज भी मिलती हैं। तो आपके यहाँ किस तर कलर की मिलती हैं वो आप मुझे कमेंट करके ये भी बताना, हाँ जल्दी जल्दी कमेंट करके बताना। तो चलो शुरू करते हैं जलेबियाँ बनाना। तो आज हम यहाँ पर, पता है गाइस, आप सिर्फ तीन स्टेप में ये जलेबियाँ बना करके तैयार कर सकते हो। पहला स्टेप क्या करना कि सबसे पहले चीनी को ना इस तरीके से घोलना है। तो एक कप चीनी पैन में डालना, साथ में थ्री फोर्थ कप के करीब जो है ये पानी डाल देना इसमें और बस इसे ऐसे चलाना और धीमी आंच पे या फिर मीडियम फ्लेम पर, जैसे भी आपके पास टाइम हो आप इसे कर सकते हो। तो मैंने मीडियम फ्लेम पर चीनी को जो है ये घोल रही हूँ और इसके बाद इसमें थोड़ा उबाल आने देते हैं। और देखिए कुछ इस तरीके से ये जो है पक रही है। अब हमें इसे चार से पाँच मिनट के लिए बस पकाना होगा। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि आज की जो जलेबियाँ हैं ना वो सिर्फ तीन स्टेप में बन करके तैयार होंगी, क्योंकि आज हम कोई ऐसी वैसी जलेबियाँ नहीं बना रहे हैं जिसके लिए हमें मैदा घोलना हो और फिर घंटों उसको रखना हो। आज बल्कि हम बनाने वाले हैं gits की जलेबियाँ। तो बस चाशनी बन करके तैयार है, इसे ढक करके रखें ताकि ये गर्म बनी रहे। तो ये जो gits की जलेबियाँ होती हैं इसमें किसी भी प्रकार का आर्टिफिशियल कलर या फिर केमिकल और प्रिजर्वेटिव इस्तेमाल नहीं किया जाता है। ये बहुत ही हेल्दी होती हैं और बिल्कुल नेचुरल जैसे चीज़ें होती हैं उसी से ये बनाई जाती हैं। तो आप जो है इसे आराम से कभी भी खा सकते हैं, मतलब आपके शरीर को बिल्कुल नुकसान नहीं करने वाला। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि एक jalebi मेकर भी आपको मिल जाता है। तो यार jalebi बनाना बहुत आसान हो जाता है। इसके साथ ही साथ ये जो एक पैक है ये सिर्फ आपको पचहत्तर रुपये में मिलेगा और इससे आप पच्चीस जलेबियाँ बना सकते हैं अगर काउंट करें मीडियम साइज़ की। तो यहाँ पर देखो हमें करना क्या है कि ये जो jalebi मिक्स प्रीमिक्स है इसे हमें निकाल लेना है। ये हम आज एक ही पैकेट इस्तेमाल कर रहे हैं क्योंकि इससे काफ़ी ज़्यादा बन जाएंगी जो कि मेरे परिवार के लिए बिल्कुल इनफ रहेंगी। तो बस अब हम इसमें पानी डालेंगे, तो जितना ज़रूरत होगा हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। तो देखा आपने कितना आसान है इससे jalebi बनाना। ऐसे अगर अगर हम लोगों को बनाना होता है तो हमें उसे बहुत देर तक रखना पड़ता है, तब जाके वो फर्मेंट होता है, तब जाके उससे अच्छी अच्छी जलेबियाँ बनती हैं। बट इससे आप इंस्टेंटली जलेबियाँ बना सकते हो, वो भी सिर्फ दस से पंद्रह मिनट में। तो ये देखिए इस तरीके से हमने इसमें पानी डाला और देखिए कितना ज़्यादा खूबसूरत और कितना बढ़िया बैटर हमारा बन करके तैयार हो गया है। तो बस जितनी ज़रूरत हो आप उस हिसाब से इसमें पानी ऐड कीजिए और इसमें किसी भी प्रकार के लम्स या फिर गुठलियाँ मत रहने दीजिएगा। तो क्या कभी आपने सोचा था यार कि इतनी जल्दी जलेबियाँ बन जाएंगी? और बिलीव मी इसका टेस्ट बहुत अच्छा था, मतलब मैं आपको गारंटी के साथ कह सकती हूँ कि अगर आपने एक बार इसे बनाया और लाया तो आप बिल्कुल भी इसे भूलने नहीं वाले हो और कभी भी मार्केट की नहीं खरीदोगे। तो देखो इतना अच्छा jalebi मेकर भी मिलता है, इसमें भर लो। और इतना अच्छा इसका छेद है ना, मतलब इतना बड़ा है कि आप आराम से इसमें भर सकते हो, ट्रांसफ़र कर सकते हो। और इसके बाद जो है हम इसका ये जो कैप है वो लगा देंगे और इस कैप में ऑलरेडी इसमें होल भी दिया रहता है। तो चलो jalebi बनाते हैं। अब jalebi बनाने के लिए आपको लेना है मीडियम हॉट ऑयल या फिर घी, जिसमें भी आपको बनाना हो। वैसे जलेबियों का टेस्ट घी में बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। और देखिए इस तरीके से आपको जलेबियाँ बनानी है। देख रहे हैं आप कितनी जल्दी ऊपर आ गई, मतलब डाल दूसरी डाली नहीं कि पहली ऊपर आ गई। तो बिल्कुल इस तरीके से आपका जो घी है वो गर्म होगा ना, तो बिल्कुल ऐसे ही आपकी जलेबियाँ ऊपर फूल करके आ जाएंगी। और बस अब हम इसे किसी चिमटे से या फिर जिससे हम मोमोज़ निकालते हैं ना, उससे ऐसे पलट देंगे। और ये देखिए अब आपको कैसा भी कलर पसंद हो आप बिल्कुल वैसा रख सकते हो, थोड़ा सा और ब्राउन कर सकते हो, थोड़ा लाइट में निकाल सकते हो। और मैंने थोड़ा सा इसे जो है ब्राउन कर लिया है क्योंकि मेरे यहाँ बिल्कुल इसी तरीके से ये जलेबियाँ मार्केट में मिलती हैं। लेकिन ख़ास बात आज की ये है कि आज हमने इसे gits की jalebi से बनाया है। तो ये जो gits की जलेबियाँ होती हैं ना, सबसे ज़्यादा अच्छी इस बात में होती हैं कि इसमें किसी भी प्रकार का केमिकल नहीं होता और टेस्ट ना यार बिल्कुल मार्केट वाला, बिल्कुल हलवाइयों वाला टेस्ट आपको मिलेगा। इस बात की तो मैं आपको गारंटी देती हूँ। और ये देखिए मैंने थोड़ी बड़ी जलेबियाँ भी बनाई हैं क्योंकि मुझे पता है कई लोगों का छोटी जलेबियों से पेट नहीं भरेगा मेरे घर पे, तो मैंने बड़ी जलेबियाँ भी बनाई हैं, खास करके मेरा खुद का नहीं भरने वाला। तो इस तरीके से हम बड़ी छोटी जैसी मन चाहे आप जलेबियाँ बनाइए। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, हल्का गर्म शुगर सिरप में डाल देंगे ये गर्मा गर्म जलेबियाँ, मतलब जैसे ही निकालें ना वैसे इन्हें फ़ौरन इसमें डाल दें। और बस ज़्यादा देर के लिए नहीं, सिर्फ 20 से 30 सेकंड में आपकी जो जलेबियाँ हैं ना ये बन करके बिल्कुल तैयार हो जाएंगी। और सच में अंदर तक बिल्कुल रसा जाएगा इनके और एकदम रसीली और साथ ही साथ क्रिस्पी बनेंगी। अच्छा, जैसे हम लोग मार्केट से लाते हैं तो क्या प्रॉब्लम होती है, घर लाते लाते वो जलेबियाँ एकदम क्या होता है सॉफ्ट हो जाती हैं, ठंडी हो जाती हैं, तो सारा जो जलेबियों का मज़ा है ना वो किरकिरा हो जाता है। बट यार जब आप gits की जलेबियाँ बनाओगे ना तो इन gits की जलेबियों की यही खासियत है कि आप अपने हाथों से अपने हाथों से गर्मा गर्म जलेबियाँ बना सकते हो और मन चाहे जैसे भी आपकी पसंद हो, मतलब कलरफुल में जैसे आपको पसंद हो, लाइट पसंद हो, डार्क पसंद हो, पतली पसंद हो, मोटी पसंद हो, अपने हिसाब से बना सकते हो। और ये देखिए जलेबियाँ बन करके तैयार हैं। अब इसे ना हम बिल्कुल दोने में लगाते हैं, मतलब हलवाइयों वाला फील चाहिए ना अगर आपको, तो बिल्कुल ऐसे सर्व करना, मज़ा आ जाएगा। सामने वाले को इस तरीके से जलेबियाँ जब आप दोगे ना तो वो आपकी तारीफ़ें करता हुआ नहीं थकेगा। और ऐसे डाल दो थोड़ा सा इसके ऊपर शुगर सिरप और ये लो तैयार हो गई हमारी gits की बहुत ही बेहतरीन इंस्टेंट जलेबियाँ। एक बार इन जलेबियों को यार मेरे कहने पर ट्राई करना, बहुत टेस्टी बनी थी। देखो अंदर तक रसा पहुंचा है। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट रेसिपी में।